Hi students, welcome to social school. मैं हूं आपकी ANUSHYA दीदी एंड कैसे हैं मेरे सारे स्टूडेंट्स? आई होप आप सब ठीक हो एंड आई आल्सो होप कि आप लोग सुपर रेडी हो आज के इस सेशन के लिए। तो आज की ये क्लास मेरे क्लास 12th के स्टूडेंट्स के लिए है। आपको पता ही है कि फिलहाल हमारा चैप्टर चल रहा है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन एंड उसी चैप्टर को हम लोग आज के क्लास में कंटिन्यू करने वाले हैं। तो ये इस चैप्टर का पार्ट 3 है। अगर आप न्यू स्टूडेंट हो और सोच रहे हो कि यार पार्ट 2 और पार्ट 1 तो करा ही नहीं, तो टेंशन मत लो, इसी चैनल के वीडियो वाले सेक्शन में जाओ, आपको इसी चैप्टर का पार्ट 1 और पार्ट 2 भी दिख जाएगा। पर हाँ, चैप्टर यार थोड़ा ज्यादा चल गया ना, टेंशन मत लो, आज हम लोग इस चैप्टर को निपटाते हैं। ये लास्ट पार्ट है तुम्हारे इस चैप्टर का, आज हम लोग इस चैप्टर को फिनिश कर देंगे। तो थोड़ी ताली वाली बजाओ, ठीक है, थोड़ा चिल विल करो। फाइनली आज हम लोग चैप्टर फिनिश कर रहे हैं। आ, चैप्टर में एक टाइनी टाइनी सा पोर्शन रह रहा है, एक टाइनी सा टॉपिक रह रहा है, उस टॉपिक को हम आज के क्लास में कवर करेंगे। और तुमने देखा होगा कि पूरे चैप्टर में काफी सारे ऐसे छोटे-छोटे डब्बे हैं, बॉक्सेस हैं, जिसमें अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में बता रखा है, एमनेस्टी इंटरनेशनल, WTO, वर्ल्ड बैंक, ये सारी चीजें। तो आज के क्लास में हमें उन बॉक्सेस को निपटाना है एंड जो हमारा टाइनी सा टॉपिक बच रहा है उस टॉपिक को भी खत्म करना है। बस इतना सा कर लो, फिर हमारा कन्फेटी टाइम आ जाएगा। कन्फेटी टाइम तो तुम जानते हो ना, नहीं जानते हो तो आई एम श्योर तुम एक न्यू स्टूडेंट हो, टेंशन मत लो, वीडियो के एंड तक रुको, तुम्हें कन्फेटी टाइम क्या होता है वो भी पता चल जाएगा। चलो यार, तो सेशन स्टार्ट करते हैं इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन। आज के क्लास में इस चैप्टर को हमें फिनिश करना है, निपटाना है। चलो, तो लास्ट टॉपिक जो हमारा रह रहा है that is the UN in a unipolar world. United Nation का एक यूनिपोलर वर्ल्ड में क्या रोल है। सबसे पहले तो इस शब्द को पकड़ लेते हैं, यार ये क्या होता है यूनिपोलर वर्ल्ड। ठीक है, यूनिपोलर वर्ल्ड मतलब एक ऐसी दुनिया जिसमें कोई एक कंट्री है जिसके हाथ में सारी पावर हो, उसे हम कहते हैं यूनिपोलर वर्ल्ड। पहले क्या था, कोल्ड वॉर के टाइम में क्या था, दो सुपर पावर्स थे, यूएसए, ठीक है, और सोवियत यूनियन। फिर हम लोगों ने एंड ऑफ बाइपोलैरिटी में क्या पढ़ा कि सोवियत यूनियन का सिस्टम बेकार था, सोवियत यूनियन खत्म हो जाता है। ऐसे में पूरे वर्ल्ड में एक ही सुपर पावर बच जाती है और वो सुपर पावर कौन है, अपना यूएसए। कितना तो अजीब एस बनाया मैंने, हम्म, यूएसए, ठीक है। तो यूनाइटेड नेशंस का इस यूनिपोलर दुनिया में क्या रोल रहेगा, यूएसए को यूनाइटेड नेशन कैसे टैकल करेगा, कैसे संभालेगा, वो तुम्हें इस टॉपिक में समझाया जाएगा।
ठीक है, तो लोगों के दिमाग में अलग-अलग क्वेश्चंस आते हैं। Can UN serve as a balance against US domination? तो आजकल के टाइम पे यूएसए का एक डोमिनेंस है, ठीक है, यूएसए काफी स्ट्रॉन्ग पोजीशन में है, तो क्या ऐसे में यूनाइटेड नेशन इस सिचुएशन को बैलेंस आउट करने में कोई मदद कर सकता है? क्या ये एक डायलॉग मेंटेन कर सकता है रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड और यूएसए के बीच में? तो अगर बाकी सारी कंट्रीज यूएसए को रोकना चाहती हैं, टोकना चाहती हैं, कुछ कहना चाहती है, तो क्या यूनाइटेड नेशंस हमारे लिए वो एक प्लेटफॉर्म दे सकता है जहाँ पर दुनिया की बाकी कंट्रीज यूएसए को एड्रेस कर पाए, यूएसए से बातचीत कर पाए? ये सारी चीजें एक-एक करके अभी हम समझना स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहली चीज जो कि तुम्हें समझना है वो ये है कि यार यूएसए को हम लोग इजीली चेक नहीं कर सकते। अगर आप सोचोगे कि यार कोई ऑर्गेनाइजेशन बना देते हैं और वो ऑर्गेनाइजेशन यूएसए को संभाल लेगी, यूएसए को चुप करा देगी, तो ऐसा करना हल्का सा मुश्किल है। यूएसए को हम इतने आसानी से चेक नहीं कर सकते। इसके पीछे का कारण क्या है? पहला रीजन क्या है कि अब सोवियत यूनियन नहीं रहा। सोवियत यूनियन नहीं रहा मतलब अब वो कोल्ड वॉर वाला टाइम पीरियड नहीं रहा, अब एक ही सुपर पावर है और वो यूएसए है। ठीक है, हालाँकि हम लोगों ने एक चैप्टर पढ़ रखा है ना, contemporary सेंटर्स ऑफ पावर, उसमें तुम लोगों ने पढ़ा है कि अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशंस आ रही हैं, ईयू, आसियान, चाइना के बारे में तुमने पढ़ा है। दैट बीइंग सेड, यूएसए के हाथ में आज के टाइम पर एक अलग ही डोमिनेंस है, तो यूएसए को टैकल करना मुश्किल है। अब वो कोल्ड वॉर वाला टाइम पीरियड नहीं है कि यूएसए सोवियत यूनियन के साथ भिड़ रहा है, यूएसए के हाथ में अलग ही पावर है। आज के टाइम पे यूएसए के पास इतनी मिलिट्री पावर है, इतनी इकोनॉमिक पावर है कि यूएसए यूनाइटेड नेशन तो क्या किसी और भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन को बहुत आराम से इग्नोर कर जाएगा। ठीक है, तो यूएसए को चेक करना इतना आसान नहीं है क्योंकि यूएसए के हाथ में इतनी पावर है कि अगर कोई इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन यूएसए को परेशान करने लगे तो यूएसए को बिल्कुल फर्क नहीं पड़ेगा, यूएसए इग्नोर कर देगा। ठीक है, यूएसए को चेक करना इतना आसान नहीं है। इसका एक और कारण बताती हूँ, एक और रीजन जिसके वजह से यूएसए को चेक करना आसान नहीं है वो ये है कि यूएसए लार्जेस्ट कंट्रीब्यूटर है यूनाइटेड नेशन का। तो यूनाइटेड नेशन में सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन ही यूएसए कर रहा है, तो ऐसे में जाहिर सी बात है यूनाइटेड नेशंस चाह कर भी यूएसए को नहीं टोक पाएगा। जहाँ से उसे सबसे ज्यादा पैसे मिल रहे हैं, जहाँ से उसे सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन मिल रहा है, उसको जाकर थोड़ी यूनाइटेड नेशंस कुछ कह देगा। तो एक और रीजन जिसके वजह से यूनाइटेड नेशंस में यूएसए को टोकना मुश्किल है वो ये है कि यूएसए के फाइनेंशियल पावर्स बहुत ज्यादा हैं, यूएसए लार्जेस्ट कंट्रीब्यूटर है अपने यूनाइटेड नेशन का। नेक्स्ट क्या है, एक और कारण जिसके वजह से यूनाइटेड नेशंस को यूएसए को टोकने में दिक्कत आती है वो ये है कि यूनाइटेड नेशन फिजिकली यूएसए के अंदर ही है, ठीक है। तो यूनाइटेड नेशन का जो पूरा स्ट्रक्चर है वो यूएसए के अंदर ही बना हुआ है, तो ऐसे में भी यूनाइटेड नेशंस चाह कर भी यूएसए को नहीं टोक पाएगा। तो यूनाइटेड नेशंस का सब कुछ, सारा स्ट्रक्चर कहाँ पर लोकेटेड है? वॉशिंगटन में। तो ऐसे में क्या होता है, यूएसए को चाह कर भी यूनाइटेड नेशंस नहीं टोक सकता, क्योंकि यूनाइटेड नेशंस फिजिकली यूएसए के अंदर लोकेटेड है। एक और रीजन जिसके वजह से यूएसए को टोकना मुश्किल है वो ये है कि यूनाइटेड नेशंस के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग काम करते हैं जो यूएसए के हैं। तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं यूनाइटेड नेशन के ब्यूरोक्रेसी में, यूनाइटेड नेशन के मैनेजमेंट में जो यूएसए से हैं, ठीक है। तो इस वजह से भी यूएसए को टोकना मुश्किल है। और सबसे इंपॉर्टेंट रीजन जिसकी वजह से यूएसए को कुछ भी कहना मुश्किल है वो है यूएसए का वीटो पावर। याद है आप लोगों ने पिछले लेक्चर में भी और उससे पहले वाले लेक्चर में भी हम लोगों ने पढ़ा था कि पाँच ऐसी परमानेंट कंट्रीज हैं जिनके पास वीटो पावर है। वीटो पावर एक नेगेटिव पावर की तरह होता है जो कि यूएसए यूज कर सकता है। तो अगर कल को यूनाइटेड नेशंस में कोई भी डिसीजन लिया जा रहा होगा यूएसए के खिलाफ, तो यूएसए झट से वीटो पावर लगाकर उस डिसीजन को खत्म कर देगा। तो वीटो पावर के वजह से भी यूएसए के खिलाफ यूनाइटेड नेशन में कुछ होना बहुत ज्यादा मुश्किल है। यूएसए इतना इन्फ्लुएंशियल है कि यूएसए के वजह से पूरे वर्ल्ड में एक स्प्लिट क्रिएट हो सकता है। स्प्लिट का मतलब, मान लो यूनाइटेड नेशन में कोई डिस्कशन चल रहा है, ठीक है, कुछ लोग उस डिस्कशन के फेवर में हैं और यूएसए उस डिस्कशन के खिलाफ है, तो क्या होगा, वर्ल्ड में एक स्प्लिट आ जाएगा। कुछ कंट्रीज तो फेवर में होंगी, बाकी कंट्रीज यूएसए के साइड होंगी। तो यूएसए में इतना इन्फ्लुएंस है कि वो पूरे वर्ल्ड में डिसीजन मेकिंग के मामले में एक स्प्लिट क्रिएट कर सकता है, ठीक है, एक दरार ला सकता है। तो ये भी एक रीजन है जिसके वजह से यूएसए को कंट्रोल करना हमारे लिए थोड़ा सा मुश्किल है, ठीक है। तो ओवरऑल इतने पॉइंट सुनने के बाद हम ये कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि यूनाइटेड नेशन बहुत बढ़िया तरीके से यूएसए के पावर को बैलेंस नहीं कर सकता, पर फिर भी एक ऐसे वर्ल्ड में जहाँ पर यूएसए का डोमिनेंस बहुत ज्यादा है, उस वर्ल्ड में यूनाइटेड नेशन का एक इंपॉर्टेंट रोल है। यूनाइटेड नेशन डायरेक्टली तो यूएसए के पावर को बैलेंस आउट नहीं कर सकता, पर फिर भी यूनाइटेड नेशन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है एक यूनिपोलर वर्ल्ड में। क्या इंपॉर्टेंट रोल है वो अभी हम डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं।
तो यूएसए के लीडर्स ना अक्सर यूनाइटेड नेशंस की बहुत बुराइयाँ करते हैं, बहुत क्रिटिसिज्म करते हैं, पर उसके बावजूद यूएसए खुद ये मानता है कि यूनाइटेड नेशन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है। बहुत सारी कंट्रीज को साथ में जोड़ कर रखा है यूनाइटेड नेशन ने। तो एक बात तो ये है कि यूएसए खुद यूनाइटेड नेशन की बुराइयाँ तो करता है, पर यूएसए खुद जानता है कि यूनाइटेड नेशंस बहुत इंपॉर्टेंट प्लेटफॉर्म है। यूनाइटेड नेशंस लोगों को एक प्लेटफॉर्म देता है जहाँ पर लोग अपने कंसर्न्स को रेज कर सकते हैं। तो अगर कल को बहुत सारी कंट्रीज को यूएसए से कोई दिक्कत होगी, कल को यूएसए कुछ बहुत बुरा कुछ काम कर रहा होगा, तो यूनाइटेड नेशन हमारे लिए एक प्लेटफॉर्म रहेगा जहाँ पर हम सारे लोग जाकर कंप्लेन कर सकते हैं, जहाँ पर सारी कंट्रीज ये कंसर्न रेज कर सकती हैं कि यार यूएसए जो कर रहा है वो गलत है। And that itself is a very big thing कि हमारे पास एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पर हम लोग डिस्कस कर सकते हैं यूएसए के खिलाफ। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंस है यूनाइटेड नेशन का। मैं ये नहीं कह रही कि यूनाइटेड नेशन के होने की वजह से हम लोग यूएसए को चुप कर सकते हैं, यूएसए के पावर्स को कम कर सकते हैं, पर मैं ये कह रही हूँ कि यूनाइटेड नेशंस के होने की वजह से एटलीस्ट हमें एक प्लेटफॉर्म मिलता है जहाँ पर हम ये बात कर सकते हैं कि यूएसए जो कर रहा है वो सही है या गलत है। ठीक है, नेक्स्ट, अब तो यार चैप्टर के कंक्लूजन में आ गए हैं। नेक्स्ट तुमसे बोल रहे हैं कि यूनाइटेड नेशन एक इम्परफेक्ट ऑर्गेनाइजेशन है। कोई भी ऑर्गेनाइजेशन परफेक्ट नहीं होती और हमारी यूनाइटेड नेशन भी परफेक्ट नहीं है, पर यूनाइटेड नेशन अगर होता ही नहीं तो दुनिया और बेकार होती। तो यूनाइटेड नेशन परफेक्ट नहीं है, पर फिर भी यूनाइटेड नेशन बहुत बढ़िया काम कर रही है। ठीक है, तो आजकल के टाइम पे अलग-अलग सोसाइटीज के बीच में कनेक्शन बढ़ रहा है, इंटरडिपेंडेंस बढ़ रहा है, अलग-अलग कंट्रीज एक दूसरे के ऊपर बहुत ज्यादा निर्भर होती हैं आजकल के टाइम पर। तो ऐसे में यूनाइटेड नेशंस जैसी ऑर्गेनाइजेशन का इंपॉर्टेंस और बढ़ जाता है, जहाँ पर अलग-अलग कंट्रीज के लोग साथ में मिलजुल कर बातचीत कर पाए। आपको ये भी पता है कि रिसेंट टाइम में टेक्नोलॉजी बहुत ज्यादा इंक्रीज हो रहा है और आने वाले टाइम में टेक्नोलॉजी और इंक्रीज ही होगा। जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ेगी क्या होगा, हम लोग भी एक दूसरे के साथ ज्यादा कनेक्ट करने लगेंगे, अलग-अलग कंट्रीज एक दूसरे के साथ और कनेक्टेड हो जाएँगी। ऐसे में यूनाइटेड नेशंस की इंपॉर्टेंस और बढ़ेगी। तो अलग-अलग लोगों को, अलग-अलग गवर्नमेंट को तरीके ढूँढने चाहिए जिसके थ्रू हम यूनाइटेड नेशंस को सपोर्ट कर पाएँ, जिसके थ्रू हम यूनाइटेड नेशंस को और बेटर कर पाएँ, क्योंकि विदाउट एनी डाउट आने वाले टाइम में यूनाइटेड नेशन और इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन बन जाएगा।
इसी के साथ तुम्हारा मेन जो थियोरी वाला पार्ट है वो चैप्टर तो तुम्हारा खत्म हो गया है, पर तुम्हारे बुक में ये कुछ कुछ ऐसे बॉक्सेस दे रखे हैं जहां पर कुछ कुछ ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में तुम्हें बता रखा है और तुम्हें ये स्किप नहीं करना है यार। CUET के लिए भी इंपॉर्टेंट है, बोर्ड एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बाकी पूरे चैप्टर में तो यूएन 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 ही चल रहा था, यूनाइटेड नेशन ही चल रहा था, पर चैप्टर का नाम क्या है? International organisation. अगर इन्हें सिर्फ यूएन ही पढ़ाना होता तो चैप्टर का नाम ही यूनाइटेड नेशन रख के निपटा देते ना। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन मतलब और भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनके बारे में तुम्हें पता होना चाहिए, एंड वो इन लोगों ने ऐसे छुपा छुपा कर बॉक्सेस में डाल दिया। बच्चे अक्सर इन बॉक्सेस को स्किप कर जाते हैं, पर इस चैप्टर में आपको बिल्कुल स्किप नहीं करना है। हम एक एक करके इन बॉक्सेस को जल्दी जल्दी डिस्कस करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं ह्यूमन राइट्स वॉच के बारे में। तो ये एक इंटरनेशनल एनजीओ है जो ह्यूमन राइट्स के बारे में रिसर्च करता है और ह्यूमन राइट्स को ये लोग एनकरेज करते हैं। ये लार्जेस्ट इंटरनेशनल ह्यूमन राइट का ऑर्गेनाइजेशन है यूएसए का, ठीक है। ये ग्लोबल मीडिया अटेंशन को भी इकट्ठा करता है। तो अगर मान लो किसी कंट्री में ह्यूमन राइट्स के खिलाफ कुछ हो रहा है तो ये ऑर्गेनाइजेशन क्या करती है, ग्लोबल मीडिया को इकट्ठा करके हंगामा मचा देती है कि यार इस कंट्री में तो गलत हो रहा है। कुछ एग्जाम्पल दे रखे हैं इन, आ, हमारे बुक में, जैसे इन लोगों ने एक कैंपेन कराया था जिसमें इन्होंने बताया था कि हमें लैंड माइंस को बैन करना चाहिए, ठीक है, चाइल्ड सोल्जर्स को यूज नहीं करना चाहिए, इसके खिलाफ चाइल्ड सोल्जर्स के यूसेज के खिलाफ इन्होंने एक कैंपेन करा था, ठीक है। इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट एस्टैब्लिश करने के लिए भी इन लोगों ने काम कर रखा है। तो ये हमारा ह्यूमन राइट्स वॉच हो गया। बहुत डीप तुम्हें इस ऑर्गेनाइजेशन में एकदम घुसने की, डूबने की जरूरत नहीं है। जितना जितना एनसीईआरटी में बता रखा है उतना तुम दिल से कर लो, वही काफी है। एमनेस्टी इंटरनेशनल में आ जाओ, पेजेस थोड़ा थोड़ा पलटो एनसीईआरटी के, तुम्हें हर जगह ये बॉक्सेस दिखेंगे। एमनेस्टी इंटरनेशनल पर आ जाओ। एमनेस्टी इंटरनेशनल क्या है? ये एक एनजीओ है और ये भी क्या करता है, ये प्रोटेक्शन ऑफ ह्यूमन राइट्स के लिए काम करता है। ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए ये काम करता है ऑल ओवर द वर्ल्ड, ठीक है। तो ये इस चीज को प्रमोट करते हैं कि हमें ह्यूमन राइट्स की इज्जत करनी चाहिए, ठीक है, और universal declaration of human rights के बारे में ये लोग बात करते हैं। इनका मानना है कि ह्यूमन राइट एक ऐसी चीज है जो आप किसी से छीन नहीं सकते, ठीक है, और सारे ह्यूमन राइट्स आपस में इंटरडिपेंडेंट होते हैं। ये एमनेस्टी इंटरनेशनल का मानना है। ये लोग ह्यूमन राइट्स से रिलेटेड एक रिपोर्ट भी बनाते हैं और उस रिपोर्ट को ये लोग पब्लिश भी करते हैं। अक्सर जब ये लोग रिपोर्ट को पब्लिश करते हैं तो अलग-अलग कंट्रीज की गवर्नमेंट इनसे खुश नहीं होती, क्योंकि अक्सर ये अपने, अपने रिपोर्ट्स में अलग-अलग कंट्री के गवर्नमेंट की बुराइयां निकाल रहे होते हैं, ठीक है। तो नेवरदलेस गवर्नमेंट को पसंद है पसंद नहीं है वो अलग इशू है।
Without being said Amnesty International एक इंपॉर्टेंट एनजीओ है जो हम लोगों को ह्यूमन राइट्स के बारे में इंफॉर्म्ड रखता है। ठीक है, आप लोगों ने अपने छोटे क्लासेस में भी ऐसे कभी-कभी सुना होगा कि एमनेस्टी इंटरनेशनल के रिपोर्ट के हिसाब से, तो ये वही वाला एमनेस्टी इंटरनेशनल था। चलो नेक्स्ट आ जाओ आई ए ई ए में। इसका फुल फॉर्म उठा लेते हैं सबसे पहले तो। इसका फुल फॉर्म है international atomic energy agency, IAEA कहते हैं, और ये बना था हमारा 1957 में। ईयर याद करो कब बना, 1957 में। ये बना कब? जब यूएसए के प्रेसिडेंट ड्वाइट आइजनहावर कहते हैं कि हमें एटम फॉर पीस लेकर आना है। तो यूएसए के जो ये जो प्रेसिडेंट थे वो एक प्रपोजल, वो एक प्रोजेक्ट लेकर आते हैं जिसको हम कहते हैं एटम्स फॉर पीस। इसी प्रपोजल के वजह से आईएईए बना था। इनका मेन पर्पस क्या है, मेन मकसद क्या है? ये लोग कहते हैं कि हमें न्यूक्लियर एनर्जी को पीसफुल काम के लिए प्रमोट करना है। ठीक है, न्यूक्लियर एनर्जी को मिलिट्री पर्पस में यूज नहीं करना, वायलेंस के लिए यूज नहीं करना, न्यूक्लियर एनर्जी से तुम कुछ अच्छा करो, कुछ पीसफुल करो, ये ये ऑर्गेनाइजेशन का मानना है। ये लोग रेगुलरली क्या करते हैं, ऑल ओवर द वर्ल्ड अलग-अलग कंट्रीज में इंस्पेक्शन करते रहते हैं कि कौन सी कंट्री न्यूक्लियर पावर को यूज करके क्या कर रही है, कौन सी कंट्री न्यूक्लियर पावर को मिसयूज कर रही है। ये लोग ये भी देखते हैं कि जो सिविलियन रिएक्टर्स हैं, मतलब जो सिविलियन फैसिलिटीज हैं, उनको मिलिट्री पर्पस के लिए ना यूज करा जाए। तो ओवरऑल आईएईए ये देखती है कि न्यूक्लियर एनर्जी को यूज करके कोई कंट्री वायलेंस ना करे, कुछ गलत ना करे, पीसफुल काम ही हो। तो ये हमारी एक और ऑर्गेनाइजेशन कवर हो गई। नेक्स्ट डब्ल्यूटीओ पे आ जाओ। डब्ल्यूटीओ तुम लोगों ने बहुत ज्यादा सुन भी रखा होगा, कुछ कुछ चीजें तुम्हें ऑलरेडी पता होंगी। डब्ल्यूटीओ के बारे में डिस्कस करते हैं। डब्ल्यूटीओ का फुल फॉर्म क्या है? वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। ये एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो ग्लोबल ट्रेड से रिलेटेड रूल्स बनाती है कि ग्लोबल ट्रेड कैसा होना चाहिए, ग्लोबल ट्रेड में कंट्रीज को क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। ये सारे रूल्स कौन डिसाइड करता है? डब्ल्यूटीओ डिसाइड करती है। ये ऑर्गेनाइजेशन सेटअप कब हुआ था, बना कब था ये ऑर्गेनाइजेशन? 1995 में। इस ऑर्गेनाइजेशन से पहले भी एक ऑर्गेनाइजेशन था जिसको हम कहते हैं general agreement on trade and tariffs, मतलब जीएटीटी था, ठीक है। पर जीएटीटी को हटाकर हम डब्ल्यूटीओ ले आते हैं, तो हम ऐसा कह सकते हैं कि डब्ल्यूटीओ जीएटीटी का सक्सेसर है। जीएटीटी के बाद डब्ल्यूटीओ आया, ठीक है, जैसे लीग ऑफ नेशंस के बाद आया था ना यूनाइटेड नेशंस, वैसे ही कुछ।
तो, आ, 164 मेंबर्स थे, ये डेटा तुम्हें 2016 का डेटा दे रखा है कि 164 मेंबर्स हैं इसमें, एंड सारे डिसीजंस, आ, ये लोग मिलजुल कर लेते हैं डब्ल्यूटीओ में। पर डब्ल्यूटीओ में क्या है, कुछ इकोनॉमिक पावर्स हैं जैसे कि यूएस हो गया, यूरोपियन यूनियन हो गया, जापान हो गया, इन लोगों के हाथ में थोड़ी ज्यादा पावर्स होती हैं, तो डब्ल्यूटीओ इन लोगों के डिसीजन से थोड़ा सा इन्फ्लुएंस रहता है, ठीक है। तो अक्सर हम देखते हैं कि जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं वो डब्ल्यूटीओ को लेकर कंप्लेन करती रहती हैं कि डब्ल्यूटीओ में तो कोई ट्रांसपेरेंसी ही नहीं है, डब्ल्यूटीओ में तो यूएसए का, यूरोपियन यूनियन का इन्फ्लुएंस ज्यादा है। तो इन सारी चीजों को लेकर डेवलपिंग कंट्रीज जो हैं वो कंप्लेन ही करती रहती हैं, ठीक है। नेक्स्ट और तुम्हारा लास्ट टॉपिक वो है वर्ल्ड बैंक। तो वर्ल्ड बैंक में भी जैसे मैं तुम लोगों के एनसीईआरटी की ही इमेज लाने वाली थी, पर इन्होंने वर्ल्ड बैंक में इतना लिखा है कि <laughs> वो इमेज फिट ही नहीं हो रही थी यार यहाँ पे, तो मैंने ऐसे, अ, क्यूट क्यूट पॉइंट्स में तुम्हारे लिए रख लिया है। वर्ल्ड बैंक को देखते हैं, ठीक है। तो वर्ल्ड बैंक कब बना था हमारा? सेकेंड वर्ल्ड वॉर जब चल रहा था उसी टाइम के अराउंड 1944 में हम लोग वर्ल्ड बैंक को बनाते हैं। 45 में तो खत्म ही हो गया था सेकेंड वर्ल्ड वॉर, 44 में, 45 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हो गया था, 44 में वर्ल्ड बैंक को बना दिया था। इनकी एक्टिविटीज थोड़ा सा कंट्रीज को डेवलप करने के ऊपर फोकस्ड है, ठीक है। हम कैसे कंट्रीज को डेवलप करें इस चीज पर इनकी एक्टिविटीज थोड़ी सी ज्यादा फोकस्ड है। तो ये किन किन इश्यूज के ऊपर ध्यान देते हैं इस चीज को डिस्कस करते हैं। ह्यूमन डेवलपमेंट के ऊपर ये लोग ध्यान देते हैं, मतलब एजुकेशन, हेल्थ, इस सबको बेटर कैसे करें। एग्रीकल्चर और रूरल डेवलपमेंट के ऊपर भी इनका ध्यान रहता है, आ, कि इरिगेशन, गाँव में अलग-अलग सर्विसेज ये कैसे कराएँ। एनवायरनमेंट को भी ये लोग प्रोटेक्ट करने में ध्यान रखते हैं, पोल्यूशन कम करने की बात करते हैं, अलग-अलग रूल्स और रेगुलेशन लेकर आते हैं एनवायरनमेंट को बचाने के लिए। इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर यानी रोड, आ, शहर बनाना, इलेक्ट्रिसिटी सब तक पहुंचाना, इन सारी चीजों के ऊपर भी ये लोग फोकस करते हैं। एंड गवर्नेंस के ऊपर भी इनका ध्यान रहता है। गवर्नेंस मतलब कहीं कंट्री में करप्शन तो नहीं हो रहा, ठीक है, क्या कंट्री में प्रॉपर लीगल इंस्टीट्यूशंस बन रखे हैं, इन सारी चीजों के ऊपर भी वर्ल्ड बैंक का ध्यान रहता है। नेक्स्ट, वर्ल्ड बैंक में जो मेंबर कंट्रीज हैं, मेंबर कंट्रीज को वर्ल्ड बैंक क्या करता है, लोन देता है, ठीक है। तो अगर किसी कंट्री को लोन चाहिए तो वो वर्ल्ड बैंक के पास जा सकता है। तो इकोनॉमिक पॉलिसीज के ऊपर बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस रहता है वर्ल्ड बैंक का, क्योंकि कंट्रीज को अक्सर वर्ल्ड बैंक से लोन लेना होता है, तो वर्ल्ड बैंक का थोड़ा बहुत इन्फ्लुएंस होता है कंट्री के इकोनॉमिक पॉलिसीज के ऊपर, ठीक है। अक्सर क्या होता है, आ, लोग क्रिटिसाइज करते हैं वर्ल्ड बैंक को, क्या कह के कि जो गरीब नेशंस हैं वहां पे तो इकोनॉमिक एजेंडा वर्ल्ड बैंक ही क्रिएट कर देता है। और लोग इस चीज को भी क्रिटिसाइज करते हैं कि वर्ल्ड बैंक ने जानबूझ के बहुत स्ट्रिक्ट रूल्स बना रखे हैं जिसके वजह से लोगों के लिए लोन लेना या वर्ल्ड बैंक को अप्रोच करना मुश्किल होता है। तो ये तुम्हारा वर्ल्ड बैंक था एंड इसी के साथ फाइनली तुम लोगों का चैप्टर फिनिश हो गया है। तो ये पीछे कन्फेटी चल रहा है, तो जो न्यू स्टूडेंट्स हैं यही था यार तुम्हारा कन्फेटी टाइम। बहुत बढ़िया, तुम लोगों ने एक और बहुत ही एक अमेजिंग और लेंदी चैप्टर को फिनिश कर दिया है। I am so proud of you. ताली वाली बजाओ, pat your back, very good. चलो तो अब पिछले लेक्चर में मैंने तुम लोगों से एक एमसीक्यू पूछा था, उस एमसीक्यू को डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन था तुम्हारा कि यूनाइटेड नेशन कब बना, यूनाइटेड नेशन कब एस्टैब्लिश हुआ। एक एक करके ऑप्शन को देखते हैं। पहले में कह रहे हैं कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से पहले, ये तो नहीं है। सेकंड में कह रहे हैं फर्स्ट वर्ल्ड वॉर खत्म होते ही, ये भी नहीं है। सी में कह रहे हैं सेकंड वर्ल्ड वॉर से पहले बन गया था यूनाइटेड नेशन, ये भी नहीं है। ऑप्शन डी में क्या कह रहे हैं, immediately after second world war, ये सही है। तो यूनाइटेड नेशन कब बना था, सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म होते ही। तो बहुत सारे बच्चों ने राइट आंसर दिया है पिछले लेक्चर के कमेंट सेक्शन में, पर जिन बच्चों ने फास्टेस्ट आंसर करा है उन बच्चों के मैं नाम लेकर आई हूं आज के क्लास में, उनके लिए जल्दी जल्दी सब लोग क्लैपिंग कर दो कमेंट सेक्शन में। सबसे पहले लालिमा ने आंसर दिया था, उसके बाद हमारी अन्वेषा ने, वेरी गुड, एंड फिर गौरी, यश, रेशमी, अर्पिता, अर्पिता हमारी खुशी है, वेरी गुड। आप लोगों ने फास्टेस्ट आंसर दिया है इस क्वेश्चन का, I am so so proud of you. तो ये तो पिछले क्लास का क्वेश्चन हो गया, आज के क्लास में भी मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर आई हूं, तो चलो उस क्वेश्चन को हम लोग जल्दी से देखते हैं। When did the Second World War take place? तुम लोगों को मुझे कमेंट सेक्शन में सेकेंड वर्ल्ड वॉर का डेट बताना है। 1914 से 1918, ऑप्शन बी में कहा है 1939 से 1945, ऑप्शन सी में कहा है 1945 से 1950 और ऑप्शन डी में कहा है 1918 से 1939। तो जिसको भी आंसर पता है जल्दी जल्दी कमेंट सेक्शन में बताओ। जो भी फास्टेस्ट राइट आंसर देगा उस बच्चे के लिए नेक्स्ट क्लास में क्लैपिंग होगी। चलो, तो ये तो हो गया तुम लोगों के रिकॉर्डेड क्लासेस। अगर तुम लोग मेरे से कभी लाइव मिलना चाहते हो तो तुम बिल्कुल आ सकते हो मेरी फ्री लाइव क्लासेस में।
इन फ्री लाइव क्लासेस को ज्वाइन करने के लिए तुम्हें कोड यूज करना होगा जो कि है ANUSHYA। तो इन फ्री लाइव क्लासेस की लिंक्स तुम्हें इसी चैनल के कम्युनिटी वाले सेक्शन में मिल जाएगी, या फिर आप लोग हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो, वहाँ पर भी मैं क्लास हमेशा स्टार्ट करने से पहले लिंक भेजती हूँ, तो तुम वहाँ से मेरी लाइव क्लासेस में आ सकते हो। इसके अलावा क्योंकि आप लोगों ने डिमांड करी थी तो हम लोग डेडिकेटेड ह्यूमैनिटीज के बैचेस को भी स्टार्ट कर चुके हैं। तो अगर आप नेक्स्ट लेवल तैयारी करना चाहते हो, एकदम टॉपर बनना चाहते हो, मचाना चाहते हो बोर्ड एग्जाम में, तो आपको विदाउट एनी डाउट हमारे इस बैच को ज्वाइन कर लेना चाहिए। विक्ट्री बैच है हमारे बैच का नाम, और इस बैच का लिंक तुम्हें इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैक्सिमम मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ अगर आप इस बैच को ज्वाइन करना चाहते हो तो Unacademy का रूल तो मैंने बता ही रखा है, मेरा नाम ही काफी है डिस्काउंट के लिए। तुम्हें कोड यूज करना है ANUSHYA ताकि तुम्हें मैक्सिमम डिस्काउंट्स मिले। इसके अलावा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, तो सब लोग टेलीग्राम चैनल के लिंक को ज्वाइन कर लो। आ, जब भी चैप्टर फिनिश होता है तो मैं उस चैप्टर के नोट्स भी टेलीग्राम चैनल पर देती हूँ। पिछले सारे चैप्टर के नोट्स मैंने ऑलरेडी आप लोगों को दे दिए हैं। अब इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन हमारा खत्म हो चुका है, इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी मैं आपको कराऊँगी, आ, पर हाँ वैसे तो खत्म हो ही चुका है, तो इसके भी नोट्स आपको बहुत ही जल्द टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएँगे। तो हाँ, लिंक तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, सब लोग ज्वाइन कर लेना। चलो बच्चों, तो अब मेनली मुझे तुम लोगों को यही कराना था। अगर आपको लगा कि ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल है तो वीडियो को लाइक करो और शेयर करो, कमेंट सेक्शन में show some love and support. चलो स्टूडेंट्स, तो अभी के लिए इतना ही, दैट्स इट फॉर नाउ। हम लोग मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में। Till then bye bye, take care and thank you.